इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग रिव्यू करने वाले हैं केयर के हेल्थ इंश्योरेंस का। इस वीडियो के अंदर आपको जानने को मिलेंगे केयर हेल्थ के जितने भी पॉपुलर प्लान है, आपके लिए यहाँ पे कौन सा प्लान यहाँ पे बेस्ट रहेगा, इसका क्लेम का बेसिकली क्या प्रोसेस रहता है और केयर हेल्थ के क्या प्रो एंड कॉन्स है, ये सारी चीज जानने को मिलने वाली है आपको इस वीडियो के अंदर। तो गाइस पूरा वीडियो यहाँ पे जरूर देखिएगा। देखिए गाइस, सबसे पहले मैं अगर मैं बात करना चाहूँ care health insurance कंपनी की, तो पहले इसका जो पुराना नाम था वो रेलीगेयर हेल्थ इंश्योरेंस था। ग्यारह साल पुरानी basically stand alone health insurance company है, just like the Star Health. अगर मैं मार्केट शेयर की बात करूं, पूरी हेल्थ इंश्योरेंस इंडस्ट्री के अंदर मोर देन फोर परसेंट यहाँ पे मार्केट शेयर बेसिकली होल्ड करती है। अब गाइस बात करते हैं क्लेम सेटलमेंट रेशियो की, तो हम लोगों ने इसका एक लेटेस्ट क्लेम सेटलमेंट रेशियो निकाला है आईआरडीए की वेबसाइट से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, जब स्टार्टिंग ऑफ the जो पीरियड था तब उनके पास में एक लाख क्लेम यहाँ पे पेंडिंग थे और यहाँ पे इक्कीस बाईस के अंदर इनके पास में पाँच लाख इक्यानवे हज़ार क्लेम आए हैं और उनमें से पाँच लाख पंद्रह हज़ार क्लेम इन लोगों ने यहाँ पे सेटल कर दिए। तो गाइस अगर आप अल्टीमेटली देखेंगे तो उनके पास में स्टार्टिंग में एक लाख पेंडिंग थे और at the end of the year भी एक लाख पेंडिंग थे, यानी कि बीच में जितने भी क्लेम्स आए उन्होंने सारे यहाँ पे सेटल किए हुए हैं। तो अगर आप इसको कंपेयर भी करेंगे दूसरी सारी जितने भी इंश्योरेंस कंपनी उनके साथ में स्टैंड अलोन, तो इसका सबसे ज्यादा यहाँ पे क्लेम सेटलमेंट रेशियो निकल के आता है। तो चलिए गाइस अब हम लोग इनके प्लान्स को यहाँ पे कंपेयर कर लेते हैं और इसके लिए मैं हेल्प लेने वाला हूँ PolicyBazaar की वेबसाइट का। जी हाँ, और गाइस मैं आप सभी को रिकमेंड करूंगा आप हेल्थ इंश्योरेंस को बाय करने के लिए PolicyBazaar की वेबसाइट को यूज में लीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको सारी कंपनी के हेल्थ इंश्योरेंस मिल जाएंगे। प्लस यहाँ पे आपको एडिशनल बेनिफिट क्या मिलता है, इनका largest on ground claim support है जो कि आपको हेल्प करता है क्लेम के टाइम पे, क्लेम असिस्टेंस के अंदर। साथ में गाइस अब इनके वॉकिंग स्टोर भी खोल चुके हैं तेईस से ज़्यादा सिटी के अंदर, जो आपको सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं। आपको एक डेडिकेटेड रिलेशनशिप मैनेजर वगैरह मिल जाता है और साथ में आपके जितने भी पॉलिसी के डॉक्यूमेंट्स है या आपका जो टैक्स के बेनिफिट की जो रिसिप्ट्स वगैरह होती है वो सारी चीजें भी इनकी वेबसाइट के थ्रू बहुत ही इजीली मिल जाती है। साथ में गाइस इक्यावन से भी ज्यादा कंपनीज आपको एक साथ कंपेयर करने को मिल जाती है। तो गाइस देर किस बात की, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूं, एक बार जरूर चेकआउट कीजिएगा। तो देखिए गाइस मैंने अपनी एज को यहाँ पे सिंपली 29 ईयर्स और मैंने अपनी वाइफ की एज को भी 29 ईयर्स यहाँ पे रखा है और उसके अकॉर्डिंग हम लोगों ने यहाँ पे प्रीमियम कैलकुलेट किया है। तो देखिए केयर के यहाँ पे तीन प्लान जो है सबसे ज्यादा पॉपुलर है। फर्स्ट का नाम है केयर सुप्रीम, सेकंड का नाम है केयर क्लासिक और थर्ड का नाम है केयर एडवांटेज। तो देखिए अगर आप प्रीमियम वाइज यहाँ पे कंपेयर करेंगे तो केयर सुप्रीम का सबसे प्रीमियम यहाँ पे कम आता है और इन दोनों के अंदर मैंने पाँच पाँच लाख को कवर किया है। और जो केयर एडवांटेज है वो आपको सीधा एक करोड़ का यहाँ पे कवरेज प्रोवाइड करता है, लेकिन ऑब्वियसली बात है आपका प्रीमियम भी यहाँ पे इंक्रीज हो जाता है। अब देखिएगा इस क्लेम सेटलमेंट रेशियो तो मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूँ। बात करते हैं हम लोग रूम रेंट लिमिट की, तो तीनों के अंदर ही आपको एक सिंगल प्राइवेट एसी रूम यहाँ पे मिल जाता है, मतलब कोई भी कैपिंग लिमिट नहीं है, जितना आपका सम इंश्योर्ड होगा उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे रूम अवेल कर पाओगे। इसके अलावा गाइस अगर मैं रजिस्ट्रेशन ऑफ the cover की बात करूं, यानी कि लेट सपोज एक बार अगर आपने साल में क्लेम डाला, फिर उसी साल के अंदर अगर आप नेक्स्ट टाइम डालना चाहते हो और आपका जो पूरा सम इंश्योर्ड था वो खत्म हो चुका है, तो गाइस यहाँ पे क्या होता है आपका वापस रिफिल हो जाता है। तो सुप्रीम की बात करूं तो पांच लाख रुपए आपके साल में अनलिमिटेड टाइम्स बेसिकली यहाँ पे जो है रिचार्ज हो जाएंगे। और गाइस ये दोनों बीमारियों के लिए, यानी कि अगर रिलेटेड बीमारी या फिर अनरिलेटेड है, मान लीजिए फर्स्ट टाइम आपने एक बीमारी के लिए डाला था, फिर सेकंड टाइम जब आप डाल रहे हो तो हो सकता है वही बीमारी हो या फिर दूसरी बीमारी हो, दोनों के लिए यहाँ पे एप्लीकेबल है। तो गाइस केयर क्लासिक हो गया और केयर एडवांटेज हो गया। तो केयर क्लासिक में भी अनलिमिटेड टाइम है और केयर एडवांटेज के अंदर केवल साल में आपको एक बार मिलने वाला है। ऑब्वियसली बात है, एक करोड़ काफी ज्यादा बड़ा अमाउंट है। अब गाइस बात करते हैं नो क्लेम बोनस की। तो लेट सपोज अगर आप किसी भी साल के अंदर अगर क्लेम नहीं करते तो इसका आपको एडवांटेज ये मिलता है कि अगर लेट सपोज अगर आपने पांच लाख का यहाँ पे सम इंश्योर्ड करा रखा है केयर सुप्रीम के अंदर, तो ढाई लाख रुपए पर ईयर से यहाँ पे ये इंक्रीज होने वाला है और मैक्सिमम पांच साल जा सकता है। यानी कि अगर लेट सपोज अगर आपने शुरू के दो साल के अंदर क्लेम कोई भी नहीं किया तो आपको ऑटोमेटिकली जो कवर है वो पांच लाख का नहीं दस लाख रुपए का हो जाएगा। और अच्छी बात है आपका प्रीमियम यहाँ पे सेम रहने वाला है, वो इंक्रीज नहीं होगा। वहीं पे गाइस अगर मैं केयर क्लासिक की बात करूँ तो यहाँ पे नो क्लेम बोनस आपका one point two five lakh rupees per year यहाँ पे इंक्रीज होगा और मैक्सिमम ये साढ़े सात लाख रुपए यहाँ पे जा सकता है। लेकिन ध्यान रखिएगा ये रिड्यूस भी होगा, अगर आप कोई क्लेम करेंगे तो आपका जो बोनस है वो पचास पचास हजार रुपए से रिड्यूस भी होगा। इसके अलावा गाइस अगर मैं केयर एडवांटेज की बात करूँ तो यहाँ पे भी आपको दस लाख रुपए पर ईयर मिल जाता है और मैक्सिमम ये पचास लाख रुपए जा सकता है। और अगर आपका यहाँ पे क्लेम कोई भी डलता है तो ये सिंपली दस लाख रुपए से रिड्यूस होगा। इसके अलावा गाइस मेन हमारी जो चीज आती है वो आती है कैशलेस हॉस्पिटल। तो गाइस यहाँ पे PolicyBazaar की वेबसाइट की खास बात ये भी है, यहाँ पे आपको सीधा आपके जितने भी नेटवर्क हॉस्पिटल होंगे आपके सिटी के अंदर उन सभी की यहाँ पे लिस्ट निकल के आ जाती है। तो यहाँ पे जरूर चेकआउट कीजिएगा कि आपके जो नियर बाई हॉस्पिटल है उनके साथ में ये नेटवर्क टाइप है कि नहीं है, क्योंकि ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्योंकि जब भी ऑब्वियसली बात है ऐसी कोई सिचुएशन आएगी सबसे पहले आप अपने नियर बाई हॉस्पिटल ही जाते हैं। इसके अलावा इसमें को पेमेंट की बात करूं कोई भी लिमिट नहीं है, हंड्रेड परसेंट यहाँ पे आपका इंश्योरेंस कंपनी बेसिकली आपको प्रोवाइड करता है तीनों ही प्लान के अंदर। इसके अलावा अगर मैं प्री हॉस्पिटलाइजेशन कवरेज की बात करूं तो यहाँ पे सुप्रीम और क्लासिक्स के अंदर सिक्सटी डेज का पीरियड है, वहीं पे एडवांटेज के अंदर थर्टी डेज का है। और पोस्ट की बात करूं तो सुप्रीम के अंदर सबसे ज्यादा है एक सौ अस्सी दिनों का है, क्लासिक के अंदर नाइंटी डेज का है और एडवांटेज के अंदर सिक्सटी डेज का है। प्री और पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन का मतलब ये होता है कि हॉस्पिटल के अंदर एडमिट होने से के पहले के खर्चे और डिस्चार्ज होने के बाद में जो भी खर्चे होंगे वो सारे यहाँ पे आपके काउंट होते हैं। इसके अलावा गाइस अगर मैं डे के ट्रीटमेंट की बात करूँ तीनों के अंदर यहाँ पे इंक्लूडेड है, एडवांटेज के अंदर एक लिस्ट दी हुई है तो उसके अकॉर्डिंग वो यहाँ पे जो है काम करेगा। और हॉस्पिटलाइजेशन एट होम की बात करूं तो एडवांटेज के अंदर वो चीज कवर नहीं है, लेकिन सुप्रीम और क्लासिक के अंदर यहाँ पे आपका जितना भी सम इंश्योर्ड है वो बेसिकली कवर है। इसके अलावा गाइस अगर मैं एम्बुलेंस चार्जेस की बात करूं तो यहाँ पे केयर सुप्रीम में आपके दस हजार रुपये तक का कवर है और केयर क्लासिक आपको thousand rupees per year cover करके देता है और एडवांटेज के अंदर आपका पूरा सम इंश्योर्ड के अकॉर्डिंग यहाँ पे कवर रहता है। इसके अलावा इस मेन आता है हमारा वेटिंग पीरियड। अगर आपको पहले से कोई बीमारी है और इस प्लान के अंदर आप एनरोल कर रहे हैं तो तीनों के अंदर जो वेटिंग पीरियड है वो बेसिकली चार साल का, यानी चार साल तक का आपको वेट करना पड़ेगा। और गाइस इसका सबसे बड़ा एडवांटेज यहाँ पे इस पॉलिसी के अंदर ये देखने को मिलता है कि इन तीनों ही प्लान्स के अंदर आपका जो मैटरनिटी कवर है वो यहाँ पे कवर रहता है और साथ में कोई भी वेटिंग पीरियड नहीं है, यानी कि फर्स्ट ईयर से ही आपको ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का बेसिकली डिस्काउंट मिल जाने वाला है तीनों ही प्लान्स के अंदर। तो गाइस इसके अंदर डिलीवरीज हो गई, डॉक्टर की फीस वगैरह हो गई, या फिर आपके बच्चे से रिलेटेड अगर कोई एक्सपेंसेस वगैरह है तो वो सारी चीजें बेसिकली यहाँ पे कवर रहती है। इसके अलावा गाइस अगर यहाँ पे मैं आयुष की बात करूँ तो केयर सुप्रीम के अंदर वो पांच लाख तक आपका मतलब जितना भी सम इंश्योर्ड है वो कवर है। केयर क्लासिक के अंदर पचास हजार रुपये तक कवर है, एडवांटेज के अंदर आपको ये नहीं मिलेगा। वर्ल्ड वाइड अगर मैं कवरेज की बात करूँ तो तीनों प्लान के अंदर ये चीज़ अवेलेबल नहीं है। फ्री हेल्थ चेकअप, तो अगर देखिए अगर आप कोई भी यहाँ पे बेसिकली अगर क्लेम नहीं करते हैं तो साल में एक बार आपको हेल्थ चेकअप मिलता है। तो अगर मैं सुप्रीम की बात करूँ तो यहाँ पे जो है साल में सभी के लिए यहाँ पे एप्लीकेबल है, चाहे आप क्लेम कर रहे हो नहीं कर रहे हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। और क्लासिक के अंदर भी यहाँ पे अगर देखेंगे तो यहाँ पे आपको एक साल में साल में एक बार जो है मिल जाता है और एडवांटेज के अंदर ये चीज़ आपको अवेलेबल नहीं है। अब गाइस बात हम लोग करते हैं क्लेम प्रोसेस की कि इसका क्लेम प्रोसेस वगैरह कैसे रहता है। तो दो टाइप के इसके क्लेम प्रोसेस रहते हैं, एक होता है कैशलेस। कैशलेस के अंदर क्या होगा, जैसे हम लोगों ने नेटवर्क हॉस्पिटल की लिस्ट देखी थी, अगर आपका नेटवर्क हॉस्पिटल बेसिकली यहाँ पे केयर के साथ में टाइप्ड है तो आपको कुछ नहीं करना, हॉस्पिटल के सिंपली टीपीए सेक्शन को यहाँ पे कांटेक्ट करना है और वो सारी चीज़ें कर देंगे। आपको सिंपली अपना एक केयर का जो हेल्थ कार्ड होता है वो दिखाना पड़ता है और गाइस वही सारा यहाँ पे आपका क्लेम इंटीमेशन हो गया, डॉक्यूमेंट सबमिशन हो गया, सारी चीज़ें कर देते हैं। और गाइस आपको सिंपली केयर की टीम से एक कॉल आता है, वेरिफिकेशन कॉल आता है और वो पूरा का पूरा जो अमाउंट है वो सिंपली यहाँ पे हॉस्पिटल को डायरेक्टली ऑथराइज कर देते हैं। और गाइस जो दूसरा टाइप का क्लेम होता है वो होता है रिम्बर्समेंट क्लेम, जहां पे अगर नॉन नेटवर्क हॉस्पिटल है तो पहले आपको खुद की जेब से खर्चा करना पड़ेगा, फिर गाइस आपको इनकी कस्टमर केयर टीम को यहाँ पे कांटेक्ट करना है, क्लेम का इंटीमेशन देना है और उसके बाद में क्लेम का फॉर्म हो गया, डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन वगैरह हो गया, टेस्ट हो गया, मेडिकल रिपोर्ट्स हो गई, डिस्चार्ज की समरी हो गई, ओरिजिनल जितने भी फार्मेसी के बिल्स वगैरह हैं उन सभी की जो ओरिजिनल कॉपीज होती है वो आपकी इनकी ऑफिस को यहाँ पे जमा करानी पड़ती है। आप वायदा जो है पोस्ट यहाँ पे जो इनके गुड़गांव जो ऑफिस है वहाँ पे आप सबमिट करा सकते हैं। और गाइस कुछ सिटी के अंदर भी यहाँ पे इनके ऑफिस अवेलेबल है, वहाँ पे भी आप सबमिट करवा सकते हैं। और गाइस इसके अलावा गाइस जो सबसे अच्छा जो फायदा मैंने आपको बताया था कि अगर आपको कुछ भी समझ में यहाँ पे नहीं आता है तो आप सिंपली PolicyBazaar के साथ भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इस बात करते हैं इसके प्रो और कॉन्स की, तो देखिए पहली चीज stand alone health insurance company है, यानी सिर्फ हेल्थ इंश्योरेंस के अंदर डील करती है। इसके अलावा गाइस इसका अच्छा सेटलमेंट रेशियो है और नेटवर्क हॉस्पिटल की लिस्ट भी काफी अच्छी है। और इसके अलावा इसका जो डिजिटल एक्सपीरियंस है वो मुझे काफी ज्यादा इसका पसंद है। जैसे गाइस आप स्क्रीन के सामने देख सकते हैं, ये मेरी एक पॉलिसी यहाँ पे केयर के साथ में, तो मुझे पूरा यहाँ पे डैशबोर्ड मिल जाता है हेल्थ चेकअप करने का। इवन मुझे अगर क्लेम वगैरह भी डालना है तो वो चीज़ भी यहाँ पे इनके पोर्टल के थ्रू डेफिनेटली पॉसिबल है। तो इसका डिजिटल एक्सपीरियंस मुझे काफी ज्यादा पसंद है। इसके अलावा गाइस इसके अंदर मुझे एक बेनिफिट ये लगा कि जो मैटरनिटी बेनिफिट्स है वो नॉर्मली पॉलिसीज के अंदर अवेलेबल नहीं होते, लेकिन इसकी जो हम लोगों ने तीनों पॉपुलर प्लान्स देखे उसके अंदर ये डेफिनेटली चीज अवेलेबल है। देखिए कॉन्स की बात करूं तो इसका जो वेटिंग पीरियड है ना वो काफी ज्यादा लंबा है, चार साल का वेटिंग पीरियड है, इसको थोड़ा सा यहाँ पे कम होना चाहिए था। और इसके अंदर एक वर्ल्ड वाइड बेसिकली आपको कवरेज नहीं मिल पाता है, तो ये एक थोड़ा सा डिसएडवांटेज है। So guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर आप लोगों के कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए और PolicyBazaar के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो एक बार हमारा जो कंपेरिजन है आप उनकी साइट के ऊपर भी जाकर चेकआउट कर सकते हैं। Thank you guys, thank you very much.